जय जिनेन्द्र। आचार्य श्री महाश्रमण जी की पुस्तक तीन बातें ज्ञान की के पंद्रहवें अध्याय का नाम है तीन शल्य। ठाणम आगम के तीसरे अध्याय के तीन सौ पिचासीवें सूत्र में बताया गया है कि शल्य तीन प्रकार का है, माया शल्य, निदान शल्य, मिथ्या दर्शन शल्य। जब पैर में कांटा चुभ जाता है तो आदमी को कष्ट की अनुभूति होती है। जब वह कांटा निकलता है, तभी शांति मिलती है। कुछ कांटे भावात्मक होते हैं और कुछ मानसिक। वे शल्य भावात्मक और मानसिक रूप में कष्ट देने वाले होते हैं, हमारा अहित करने वाले होते हैं। पहला शल्य है माया। जो आदमी माया करता है, उसके भीतर कांटा पैदा हो जाता है। वह माया के साथ झूठ बोलता है, फिर उसे ढकने का प्रयास करता है और फिर उसे इस बात का तनाव हो जाता है कि आगे मुझसे क्या पूछा जाएगा और मुझे क्या जवाब देना है। इस तरह वह फंसता चला जाता है। सच्चाई का मार्ग सीधा सपाट है। झूठ और माया का मार्ग बड़ा टेढ़ा मेढ़ा संकड़ी पगडंडी वाला होता है। एक और अध्यात्म की दृष्टि से माया से बचने का महत्व है तो दूसरी ओर व्यवहार में नुकसान कराने वाली होती है। माया मित्रों का नाश कराने वाली होती है। इसलिए शास्त्रकार ने बताया है कि अपने जीवन में, व्यवहार में, विचार में सरलता और स्पष्टता रखने का प्रयास करें व माया शल्य से दूर रहने का प्रयास करें। दूसरा शल्य है निदान। निदान एक आकांक्षा है। उदाहरण के लिए, मैंने यह तपस्या की है, साधना की है, इसका कोई फल मुझे मिले। ऐसी आकांक्षा जो अध्यात्म से विहीन है, वह अपने आप में शल्य है। यह निदान आदमी की तपस्या और साधना को बेचने वाला, प्रभाव को हीन करने वाला बन जाता है। निदान अध्यात्म की साधना में एक कांटा है, उसे प्रायश्चित कर निकाल देना चाहिए और तपस्या साधना से भौतिक फल पाने की इच्छा नहीं करनी चाहिए। तीसरा शल्य है मिथ्या दर्शन। जो जैसा नहीं है उसे वैसा मान लेना, असत्य को सत्य मान लेना, असाधु को साधु मान लेना, अधर्म को धर्म मान लेना इत्यादि स्वरूप जो मिथ्या दृष्टि है, वह मिथ्या दर्शन शल्य है।
यह आदमी को कितने जन्मों तक भ्रमण करा सकता है। हमारा दृष्टिकोण मिथ्या न रहे, हम यथार्थ दृष्टिकोण वाले बने, सम्यक्त्व संपन्न बने, देव गुरु धर्म के प्रति श्रद्धा पुष्ट रहे। इस प्रकार माया, निदान और मिथ्या दर्शन शल्य, ये तीन शल्य जब हमारी आत्मा से निकल जाते हैं, तब हमारी आत्मा स्वस्थ रहती है। आगम के इस संदेश को यदि हम आत्मसात कर लें तो इन तीन शल्यों की वेदना हमें सहन नहीं करनी पड़ेगी और हमारी आत्मा स्वस्थ रह सकेगी, आत्मा ऊर्ध्वगामी बन सकेगी। ओम अरहम।